गीता को एक ग्लोबल बुक माना जाता है, ग्लोबल, तो गीता में ऐसे कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं, जो विद्धियार्थियों को, इस्टुएंट्स को करियर निर्माण में साहिता कर सकते हैं। देखिए, सबसेड़ी बात यह है कोई भी विज्ञान को, यह भी अध्यात्विक भी जो भगोजीता का है, यह ज्यान नहीं है, विज्ञान है। गीता में स्वें भगवान केते हैं ग्यानम विज्ञानम सहितम यह ज्यान भी है अर्थात थियोरी भी है और विज्ञान अर्थात उसको थियोरी को लगाया कैसे चाहिए तो आप मुझे कहेंगे शौर्ट में बता दो देखिये आज फिजिक्स, केमेस्ट्री, कंप्यूटर आप एक दिन में आई घंटे में ही सीख सकते हैं ठीकना जी तो थियोरी आपको जाननी पड़े तो मैं आपसे अनुरोद करूंगा कि भगवद कीता भी कोई भी श्लोक ऐसा निये इसको मिस्स कर सकते हो जैसे एक दो तीन चार सीखते हम जो तो मैंने का एक दो तीन चार छे नौ दस गिंति पूरी हुई नहीं हुई सारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस पूरा बोलना पड़ेगा एक सीक्वेंस बोलना पड़ेगा और हर अंक आना पड़ेगा यह दोनों चीज होना पड़ेगा तो इसी तरीके से या अध्यात्मिक ज्यान जो है इस करम पे तेरा अधिकार है फल पे तेरा अधिकार ही नहीं क्योंकि फल का तो पता ही नहीं फल का मतलब यह है उसका जो रिजल्ट है उसका पता ही नहीं क्या पता जो आप चाहते है वह हो उससे ज्यादा भी हो सकता है उससे गम भी हो सकता है तो इसलिए आपका अधिकार के स पढ़ने पे आप अपढ़ सकते हो एक्जाम दे सकते हो नमरों पर अदिकार का है आपको बदाई है ही नहीं आपको सिरफ पढ़ने पर अदिकार है तो इसलिए उसलिए बहुत चीजे हैं जो आपके क्योंकि स्टूटन जब आप सुनलाइफ में होते हो वी अजय किसम से मैं इसको करियर के खा portion 2.5 कैमिछ पुछने करियर क्यों का क्योंकि उससे करियर बनता है जी बीज फेडर बनता है यह बीज भी तो पेड आप टुक्त हो आरा कर सकते हो आप नहीं कर सकते इसे लिए हम सीवाव विद्ध्या ले रहे हो यह करियर का विज अगर आपने बीज पूर और उत्साह कम हो जाता है, उस उत्साह को वापस कैसे लाया जा, क्योंकि अर्जुन का उत्साह कृतम हो गया था, अर्जुन ने मना कर दिया था जूद करने के लिए, अर्जुन देखिए बगलती था सुनने के बाद कैसा जूद किया, जबरदस्त, उससे पहले क्या हुआ थ निरुस्साइत हो गए थे, डिप्रेशन आ गया था, आत्पहत्या करने के स्थिति भी आ गए थे, कि मुझे कोई भी मारेगा में मरने को त्यार हूँ, ये बचाट मरने, तो ये आज समस्या है, तो ये जिखाती है, भागो नहीं, पलायन नहीं करना, फेस करना, बंदू फेस गोड़ी तामे.